ऐसा समय आ रहा है जब जानकारी जमा करने का कोई मूल्य नहीं होगा। अच्छी याददाश्त को बुद्धि की तरह पेश करना व्यर्थ हो जाएगा। आपके बोध की तीव्रता और आपकी बुद्धि की तेजी, भविष्य की दुनिया में यही चीजें ज्यादा महत्वपूर्ण होंगी। हम ऐसे समय में हैं कि शिक्षा के मामले में हम एक मोड़ पर हैं। आज शिक्षा के बारे में ना सिर्फ हमारी बुनियादी सोच बदलना ज़रूरी है, बल्कि शिक्षा में पूर्ण परिवर्तन ज़रूरी है। एक ऐसा समय आ रहा है जब जानकारी इकट्ठा करने का कोई मूल्य नहीं होगा। एक ऐसा समय आ रहा है जब एकत्रित जानकारी को ज्ञान की तरह पेश करना अतीत की बात होगी। अच्छी याददाश्त को बुद्धि के रूप में पेश नहीं किया जाएगा, जो कि आज की शिक्षा प्रणालियों की बुनियाद है। जिसकी याददाश्त अच्छी होती है उसे सबसे बुद्धिमान व्यक्ति कहा जाता है। खैर, आज आप जानते हैं कि आपके सेलफोन की याददाश्त आपसे बेहतर है। हमारे कुछ फोन 600 GB के हैं। यकीन मानिए, आप में वैसी याददाश्त नहीं है। आपके बोध की तीव्रता और आपकी बुद्धि की तेजी, ये चीजें आपके दिमाग में भरी मेमोरी से ज्यादा जरूरी होंगी। ये एक अच्छा समय है, बहुत अच्छा समय इंसान के इस बोझ को उतारने के लिए, क्योंकि
This cargo of so-called knowledge is killing human beings.
यह नाम के ज्ञान का बोझ इंसान को मार रहा है। एक बच्चे के दिमाग में जानकारी ठूंसकर हम कई तरह से उसके जीनियस को मार रहे हैं, जो हर इंसान में होता है। इंसानी बुद्धि की प्रकृति अलग है। हमें याददाश्त को कभी बुद्धि नहीं मान बैठना चाहिए। हर इंसान के पास जीनियस का एक अंश होता है। सवाल बस यही है, क्या हम उस विशेष जीनियस के बाहर आने के लिए उसे सही तरह का माहौल दे पाएंगे? यही चुनौती है। यही समय है जब आप सभी शिक्षा से जुड़े लोग ऐसे मुकाम पर हैं जहां आप जितनी जल्दी अपनी शिक्षा प्रणाली को बदलेंगे, हमारे बच्चे भविष्य की दुनिया के लिए उतने ही बेहतर तैयार हो पाएंगे।
देखिए, हमें यह समझना चाहिए, हालांकि भारत एक देश है, पर भारत के अंदर कम से कम 4 से 5 देश हैं। सभी की ज़रूरतें एक जैसी नहीं हैं। देश में एक सबसे अमीर वर्ग है, लोगों का एक वर्ग उच्च मध्यम वर्ग है जिसकी आकांक्षाएं बहुत अलग हैं। एक मध्यम वर्ग है जो हमेशा यही सोचते हैं कि हमारे बच्चों को नौकरी वगैरह कैसे मिलेगी। साथ ही ग्रामीण और दूसरे आयाम भी हैं जहां बात है किसी तरह उस सामाजिक और आर्थिक गड्ढे से बाहर आने की जिसमें वे फंसे हुए हैं। हम इन सभी वर्गों को ऐसे नहीं देख सकते कि वह एक हैं। ऐसा करना गलत होगा। समान शिक्षा के नाम पर हम ऐसा कर रहे हैं। मैं इसके पीछे की सोच समझता हूं, पर यह प्रैक्टिकल नहीं है। इसी वजह से भारत के छात्र विदेश जा रहे हैं और विदेशी विश्वविद्यालय उन्हें 24 अरब डॉलर की शिक्षा देकर पैसे कमा रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि हम समाज के हर वर्ग को मदद दे पाएं। अगर हम ये मदद नहीं देंगे तो हम अलग अलग तरह के मनुष्य तैयार नहीं कर पाएंगे जो खुशहाल देश के लिए ज़रूरी हैं। हमें लीडर्स चाहिए, हमें वैज्ञानिक चाहिए, हमें शिक्षक चाहिए, हमें इंजीनियर चाहिए, हमें किसान चाहिए, हमें शिल्पकार चाहिए। हमें देश को बनाने के लिए कई तरह के लोगों की ज़रूरत है। देखिए, 60 और 70 के दशक में ऐसा समय था जब हम इस देश को पढ़ाने के बारे में सोचते थे, क्योंकि जब अंग्रेज चले गए तब हमारी आबादी के सिर्फ 7% लोग पढ़े लिखे थे, बाकी अनपढ़ थे। तो हमारा लक्ष्य बस यही था, लोग कागज पर अपना नाम लिख पाएंगे। यही हमारा फोकस था। हमें समझना चाहिए कि हमारे देश की शिक्षा ऐसे बनाई गई थी क्लर्क बनाने के लिए। उन्होंने पाया कि भारतीय दुनिया भर में अच्छे क्लर्क बनते हैं, क्योंकि वे पूरी दुनिया को जीतने की योजना बना रहे थे। ये शिक्षा अंग्रेजी महारानी के अफसरों ने तैयार की। हमने कुछ बदलाव किए हैं, पर हमें और बड़े बदलाव करने होंगे। मैं कह रहा हूं, ये शायद आपको कड़वा लगे, पर मैं कह रहा हूं, भाषा के अलावा अंग्रेजों की शिक्षा का हर पहलू बदलना जरूरी है। अंग्रेजी भाषा दुनिया का पासपोर्ट है, यह भाषा रखनी चाहिए। बाकी सब कुछ हटाना जरूरी है, क्योंकि वो एक खास मकसद से बनाई गई थी। तब हुक्म मानना बुद्धि से बड़ा था। यह अपने बच्चों की परवरिश का तरीका नहीं है, ये गुलामों की परवरिश का तरीका है। पर अब इसे पलटना शुरू करने का समय आ गया है।
हम इसे अचानक नहीं बदल सकते, वरना चीजें बिगड़ जाएंगी।
We have to start turning it around, start working towards that adarsh or the ideal condition.
हमें इसे बदलना शुरू करना होगा उस आदर्श की ओर जिसके बारे में हम सोच रहे हैं। खेल, कला, संगीत, नाटक, जीवन का हर आयाम इस देश का खजाना है, है ना? तो लाखों लोगों को एक स्तर तक शिक्षित करना एक बात है, ऐसी काबिलियत वाले बच्चों पर विशेष ध्यान देना एक अलग बात है। अगर हम ऐसा ना करें तो हमारे पास महान वैज्ञानिक नहीं होंगे, महान मैथमेटिशियंस नहीं होंगे, हमारे देश में कुछ भी सार्थक नहीं होगा। इस संस्कृति को हमेशा ऐसा पोषण मिला है। हम इस देश में कई सबसे महान मैथमेटिशियंस, महान संगीतकार, महान नर्तक केवल इसलिए पैदा कर पाए क्योंकि जो लोग संगीत सीखने के लिए उन घरानों में जाते थे वे केवल संगीत और संगीत ही सीखते थे। अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो हम किसी भी क्षेत्र में महानता पैदा नहीं कर पाएंगे। सब हर चीज के छोटे टुकड़े जान पाएंगे, पर वे किसी चीज में अच्छे नहीं होंगे। आपको ये समझना चाहिए, ये एक ऐसा देश है जहां कोई हमें हुक्म नहीं दे पाया। यहां तक कि जब अवतार आए वे भी हमें पर हुक्म नहीं दे पाए। हमने उन्हें सिर्फ सवाल पूछे। आदि योगी आए, उन्होंने अपनी प्रिय पत्नी से बात करने की कोशिश की, उन्होंने उनसे लाखों सवाल पूछ लिए। कृष्ण ने अपने सबसे करीबी दोस्त अर्जुन से बात करने की कोशिश की, वो भी युद्ध के मैदान में। उस आदमी ने सैकड़ों सवाल पूछे, वो चुपचाप सुन ही नहीं पाया क्योंकि यह भारतीय है। और कहीं अगर किसी ने कहा कि मैं भगवान का एजेंट या भगवान का बेटा या वैसा कुछ हूं, तो उन्होंने कहा यही भगवान की इच्छा है, चुप करके सुनो, और सभी ने सुना। इस देश में ऐसा नहीं हुआ क्योंकि वैज्ञानिकता हमारे स्वभाव में गहरी समाई हुई है। वैसा वैज्ञानिक स्वभाव नहीं है जो हर चीज को खारिज कर दे, जैसा कि आज हो गया है। हमारे पास एक अलग तरह का वैज्ञानिक स्वभाव है। हम हर चीज पर पर आदर के साथ हम नमन करते हैं और कहते हैं आप मेरे भगवान हैं पर मेरे सवाल भी हैं।
सवाल पूछते हैं मगर आदर के साथ। हम हर चीज पर सवाल पूछते हैं मगर आदर के साथ।
Hello?
क्या यही हमारा तरीका नहीं रहा है? तो हम धार्मिक लोग नहीं हैं। हमारा स्वभाव ही वैज्ञानिकों जैसा है। हम हमेशा एक के बाद एक प्रश्न पूछते रहते हैं। आपको स्कूलों में इसे नहीं मारना चाहिए, उन्हें सवाल पूछने चाहिए। स्कूल की किताबों में लिखी चीज परम सत्य नहीं है। पहले से कई ज्यादा सवाल पूछे जाने चाहिए, क्योंकि अगर आप सवाल नहीं पूछेंगे तो इंसानी बुद्धि धीरे धीरे सो जाएगी।
आपको ऐसा इंसान बनना चाहिए कि आपको कुछ भी ना कहना पड़े। आप वैसे व्यक्ति बनिए कि हर कोई आपके जैसा बनना चाहे, सभी बच्चे आपके जैसा बनना चाहें। तो ये आपके लिए काफी कसरत है। आपको उनकी तरह नाचना सीखना होगा, उनकी तरह गाना गाना होगा, उनकी तरह बोलना होगा। फिर वे कहेंगे वाह, मुझे ऐसा बनना है। तो ऐसे बनिए कि वे आपसे प्यार करने लगें। उनसे कुछ मांगिए मत। अगर आपको कोई प्यार करे तो आपको क्या करना चाहिए? आपको थोड़ा चमकना चाहिए।
Hello?
हाँ या ना? आपको थोड़ा चमकना चाहिए। कैसे चमके मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि अलग माहौल में आपको अलग तरह से चमकना होगा। मेरे लिए मेरी ईमानदारी मेरी नैतिकता के कारण नहीं है, मेरी ईमानदारी मेरी मानवता के कारण है। यही एकमात्र मूल्य हम में होना चाहिए कि हम इंसान हैं। बाकी सभी मूल्य हमने खुद बनाए हैं, है ना? जरूरी बात यह है कि हम कभी भी अपनी मानवता से समझौता ना करें, क्योंकि कई बार हमारी नैतिकता, हमारे मूल्य, हमारे नियम हमारी मानवता के खिलाफ होते हैं। नाम के नैतिक लोग एक दूसरे के साथ अमानवीय चीजें कर रहे हैं, है ना? हेलो? धर्म के नाम पर, नैतिकता के नाम पर, नियमों और मूल्यों के नाम पर लोगों ने एक दूसरे के साथ भयानक चीजें की हैं, है ना? तो मानवता का क्या मतलब है? देखिए, इस धरती का हर प्राणी अपनी स्वाभाविक बुद्धि से जीता है। उनमें कोई नैतिकता, कोई मूल्य, कोई फिलॉसफी या धर्म नहीं होता। वे अपने स्वभाव से जीते हैं। वे अपने स्वभाव से हर चीज पर प्रतिक्रिया देते हैं। इसलिए हम बाघ को बाघ, टिड्डे को टिड्डा और हाथी को हाथी कहते हैं। सिर्फ आपको,
Only you, we call you a human being.
सिर्फ आपको हम कहते हैं ह्यूमन बीइंग, यानी कि आपको बीइंग या होना आना चाहिए। हम उससे कितने दूर हैं।
<laughs>
अगर आपको होना आता तो क्या आप अद्भुत होते या बुरे? तो इंसान होने का मतलब है, आप जानवरों को देखिए, ऐसा होता है। आपने जंगली जानवरों को ऐसा करते नहीं देखा होगा, पर कम से कम आपने सड़क पर कुत्तों को हर जगह पेशाब करते देखा है। आपको लगता है कि उसे पेशाब की समस्या है? नहीं, वह पेशाब का साम्राज्य बना रहा है। वो हरदम अपनी सीमाएं तय कर रहा है। तो मानव होने की बुनियादी बात यह है कि हम यहां अपने अंदर सीमा का भाव लाए बिना जी सकते हैं। दूसरे सभी प्राणी ऐसे जीते हैं, क्या मेरा है और क्या मेरा नहीं है। ये मेरा एरिया है, वो तेरा एरिया है।
पर इंसान में इससे आगे जाने की क्षमता है। अगर आप उसका इस्तेमाल नहीं करते तो हमें कहना पड़ेगा कि आप एक इंसानी जीव हैं, ना कि ह्यूमन बीइंग। ह्यूमन बीइंग यानी आप अपनी सीमाएं मिटा सकते हैं। अगर ये काम हम करते हैं, अगर हम अपने बच्चों में ये जगाते हैं, तो हमें उनकी नैतिकता की फिक्र नहीं करनी पड़ेगी। जब तक वे अद्भुत इंसान हैं, हमें उनकी मानवता को ऐसे उभारना चाहिए।
That our humanity is the first.
हमारी मानवता ही हमारे अस्तित्व का चेहरा हो, बाकी सब इसके बाद हो। मेरी पसंद नापसंद, मेरी नैतिकता, मेरे मूल्य, मेरी आस्था, मेरे देवता, मेरे देवदूत, मेरा स्वर्ग, सब हमारी मानवता के बाद आए। मानवता ही हमारे अस्तित्व का चेहरा होना चाहिए। यह आपको हमारे बच्चों में लाना होगा।
मैं छोटा था तो मेरे पिता ने मुझे सिर्फ एक बार सजा दी। बहुत मुश्किल है ऐसा पिता पाना जो सिर्फ एक बार सजा दिया और एक चपत मुझे मारी, सिर्फ एक बार। मैंने उनसे कहा कि मारना आपको जितना हो आप मार सकते, लेकिन फिर एक बात ख्याल रखना कि मेरे आपके बीच प्रेम का रिश्ता न रह जाए।
आप मुझे नहीं मार रहे, प्रेम को मार रहे। मैं कैसे प्रेम कर सकूंगा उस व्यक्ति को जो मुझे दुख दे रहा है, पीड़ा दे रहा है, परेशान कर रहा है। निश्चित ही मैं निर्भर हूं अभी आप पर, अपने पैरों पे अभी खड़ा भी नहीं हो सकता। तो आपकी जो मर्जी, मारेंगे तो भी ठीक है, सहना होगा, लेकिन मुझे नहीं मार रहे, ख्याल रखना मेरे और आपके बीच जो प्रेम है उसे मार रहे। वे संवेदनशील व्यक्ति थे, बहुत संवेदनशील व्यक्ति थे। बस पहली और आखिरी सजा वही रही। उन्होंने फिर मुझे कभी दो शब्द भी नहीं कहे, मारना तो बहुत दूर। मैंने कुछ भी किया हो, ठीक किया हो, गलत किया हो, उन्होंने जैसे एक बात तो बहुत ही गहरे मन में ले ली कि प्रेम को नष्ट नहीं करना है। मुझे पैसों की जरूरत पड़े तो कहीं मुझे चुराना ना पड़े। किस बच्चे को नहीं चुराना पड़ता? इस ख्याल से कि मुझे कभी चोरी ना करनी पड़े, वो एक डब्बे में पैसे रख देते थे कि मुझे जब चाहिए हो निकाल लूं, जितने चाहिए हो निकाल लूं, ताकि पूछना भी ना पड़े, क्योंकि पूछो तो भी अड़चन होती, किस लिए चाहिए, क्यों चाहिए, अभी कल ही तो लिए थे। मुझे पूछना ना पड़े, उन्हें पूछना ना पड़े, इसलिए पैसे रख देते थे। जब डब्बा खाली हो जाए तो भर देते। फिर उनके मेरे बीच प्रेम की एक गहराई बढ़ती चली गई। जिससे भी भय है उससे प्रेम नहीं हो सकता, उससे घृणा होती। इसलिए हर बच्चा बड़े होकर अपने मां बाप से बदला लेता। जिम्मेवारी मां बाप की है, बच्चे की नहीं। बदला लेगा ही। तुम जब ताकतवर थे और बच्चा कमजोर था तो तुमने उसे सताया, अच्छे अच्छे नामों से सताया, एक से एक तरकीबें ईजाद की सताने की, अपनी धारणाओं के आधार पर उसे सताया। और तुम्हारी धारणाएं सच है, इसका तुम्हें आश्वासन है।
फिर जब बच्चा बड़ा हो जाएगा, उसके हाथ में ताकत आएगी, एक दिन चाक घूम जाएगा, तुम बूढ़े हो जाओगे, कमजोर हो जाओगे, तुमसे चलते ना बनेगा, उठते ना बनेगा, तब तुम्हें वो भी कचरे में फेंक देगा। तब मत रो, ये तुम अपने किए का फल भोग रहे हो। लोग भी खूब अजीब हैं, पिछले जन्मों की तो बातें करते हैं कि पिछले जन्मों के कर्मों के फल मिल रहे हैं, और इसी जन्म में जो उपद्रव करते रहते हैं उनका गणित बिठाते नहीं। पिछला जन्म था कि नहीं ये भी तुम्हें पता नहीं है, मगर ये जन्म तो साफ है। इसी जन्म में हिसाब जरा देखो।
अत्यंत सरल थी, जिसको साधु कहे वैसी साधु थी, तुम्हारे महात्माओं जैसी नहीं, सच में ही साधु थी। उसके भक्तों ने मुझसे कहा कि आपकी ये मानती, आपके सिवा ये किसी की मानती नहीं, आप इतना कह दो, इससे हमारी प्रार्थना है कि अब उम्र बहुत हो गई, 70 पार कर गई, अब ज्यादा दिन जिएगी भी नहीं, तो अपना अनुभव लिख दे। खुद तो लिख नहीं सकती मगर हम लिख लेंगे, लिखवा दे। कालिदास भाटिया एडवोकेट थे हाई कोर्ट के, उन्होंने सब वकालत छोड़ दी थी और भूरबाई के कपड़े धोते थे। उन्होंने मुझसे ये कहा कि आपसे प्रार्थना है इतनी, इसके पास रह के 20 साल में मैंने जाना है कि बहुत हीरे जवाहरात, मगर न लिखवाती है न लिखने देती। मैंने भूरबाई को कहा कि ये बेचारे इतने परेशान है तो लिखवा दे। उसकी उम्र तो 70 साल थी, लेकिन वो मुझसे कहती थी बाप जी। उसने कहा बाप जी आप कहें तो ठीक, लिखवा दूंगी। ये दुष्ट कालिदास मेरे पीछे पड़ा ही है बहुत दिन से, इसमें ये तरकीब अच्छी निकाली कि आपको भी बीच में ले लिया। अब आप कहते हैं तो लिखवा दूंगी, दोबारा जब आएंगे तो जरूर कालिदास जो कहता है ये काम पूरा हो जाएगा। दोबारा जब मैं गया तो सारे वक्त एक बड़ी सुंदर लकड़ी की मंजूसा में ताला लगाए हुए उठा के सिर पर, कालिदास भाटिया ही उसे सिर पर रखे हुए थे, एक सुंदर मंजूसा को लेके आए। भूरबाई भी आई और हंस रही थी बहुत। और कालिदास ने कहा आप उद्घाटन कर दें। भूरबाई ने किताब लिखी, हमको तो लिखने नहीं दी इसने, और हम तो ये जानते नहीं थे कि ये लिखना भी जानती, मगर ये बिल्कुल ताला लगा के चुपचाप लिखती थी, कहती थी कि बाप जी आएंगे उनसे उद्घाटन करवा दूंगी।
हमें तो पता ही नहीं इसने क्या लिखा है, हम बड़े उत्सुक हो रहे हैं देखने को कौन सी किताब लिखी, क्या लिखा। आप ये चाबी भूरबाई के पास है, वो आपको चाबी देगी, ये पेटी आप खोल दें और किताब निकाल के सबके सामने रख दें। मैंने पेटी खोली, किताब क्या थी? एक छोटी सी किताब, 10-12 पन्ने होगी, 1-2 इंच की लंबाई और कोई 1-1.5 इंच की चौड़ाई और 10-12 पन्ने। और मैंने किताब खोल के देखी, वो बिल्कुल काली ही, उसमें कुछ लिखा ही नहीं, और सफेद पन्ने भी नहीं, बिल्कुल काले। और भूरबाई खिलखिला के हंसने लगी। मैंने कहा कि ठीक, ये उद्घाटन हो गया, ये भूरबाई ने अच्छा शास्त्र लिख दिया। अरे दूसरों ने लिखे तो वो थोड़ा बहुत काला करते, इसने इतना लिखा है कि बिल्कुल काला कर दिया। लिखती गई लिखती गई। भूरबाई ने कहा कि मैंने पहले कहा था कि बाप जी पहचान जाएंगे। अरे मैंने भी कहा कि जब लिखना ही है तो क्या कंजूसी करना, दिल खोल के ही लिख दो, एक दफे तो लिखनी है जिंदगी में, सब लिखी दो। ये कालिदास भी तृप्त हो जाओ, कालिदास है ये, सो इसके नाम से मुझे याद आया कि काले ही कर दूं, ये दुष्ट पीछे पड़ा है। तो ये रहा ग्रंथ, उद्घाटन हो गया। भक्तगण तो बड़े निराश हो गए, तो बड़ा पागलपन हो गया, हम तो मंजूसा इतने बैंड बाजा बजा के लाए, क्या पता था कि ऐसी मजाक हो जाएगी। मगर बात उसने ठीक कही कि अब क्या कंजूसी करनी, जब लिखना ही तो पूरा ही लिख दिया। और तुम भी कंजूसी नहीं करते हो, बच्चों के साथ वही हो रहा है। माँ बाप लिख रहे हैं, पड़ोसी लिख रहे हैं, मोहल्ले वाले लिख रहे हैं, स्कूल में शिक्षक लिख रहे हैं, अध्यापक लिख रहे हैं, प्रोफेसर लिख रहे हैं, लिख ही जा रहे हैं लोग, नेता और समाज सुधारक और जो मिल जाए वही लिख रहा। अरे बच्चों को कौन सलाह नहीं देता, बिन मांगी सलाहें लोग दे रहे हैं। जिन सलाहों पर खुद कभी नहीं चले उन तो बच्चों को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। गोद डालते हैं, बिल्कुल काला कर देते हैं बच्चों को, उनकी प्रतिभा नष्ट हो जाती। अब जो हिंदू है, मुसलमान है, ईसाई, उसमें क्या खाक प्रतिभा होगी? प्रतिभा हो तो हिंदू नहीं हो सकता। तो उस हिंदू शास्त्रों में जो कचरा है 99% वो दिखाई पड़ेगा। कैसे हिंदू होगा? अगर वो प्रतिभाशाली हो तो जैन नहीं हो सकता, बौद्ध नहीं हो सकता, मुसलमान नहीं हो सकता, बुद्ध हो सकता है, कृष्ण हो सकता है, होगा, जीसस हो सकता, मोहम्मद हो सकता होगा, लेकिन मुसलमान नहीं हो सकता, ईसाई नहीं हो सकता। ख्याल रहे, ईसा ईसाई नहीं थे और न बुद्ध बौद्ध थे और न कृष्ण हिंदू थे। कृष्ण ने हिंदू शब्द भी नहीं सुना था।
कभी सोचा भी ना होगा कि ये शब्द भी कभी इस जाति की खोपड़ी पर लिख जाए। ये जो लोग लिख गए वो दूसरे थे, ये हिंदुओं का अपना शब्द भी नहीं, ये भी उधार, ऐसी उधारी है कि कुछ भी अपना नहीं, सब उधार, ये शब्द भी उधार है। पहली दफा इस देश में जो लोग आए, हून और बबर, उनकी भाषा में सा के लिए हा का उच्चारण होता है, तो सिंधु नदी को हिंदू नदी कहते थे, और सिंधु नदी के आसपास जो रहते थे वो हिंदू। असल में हिंदू का अर्थ होता है सिंधु, हिंदी का अर्थ होता है सिंधी। सिर्फ सिंधी को हक है ये कहने का कि मैं हिंदू हूं, बाकी किसी को नहीं। सिंधी तो और आगे चले गए, वो कहां हिंदू वगैरह। उल्हासनगर में उन्होंने एक फैक्ट्री खोल रखी। उल्हासनगर में जो चीजें बनती हो वो समझो दुनिया में कहीं नहीं बनती। मैंने सुना है कि एक प्रतियोगिता हुई कि दुनिया में सबसे ज्यादा कारीगरी कहां होती, तो एक तार पर इतना बारीक तार अमेरिका में बना कि उतना बारीक तार कोई ना बना सके, खाली आंख से दिखाई ना दे, बाल से भी पतला। जब तक उसको तुम विशेष यंत्रों से न देखो दिखाई ना पड़े। उस तार को लेके वे लोग जर्मनी गए। जर्मनी के कारीगरों ने उस तार में एक छेद कर दिया। दंग रह गए वो, क्या ये कर दी कि तार में छेद कर दिया। फिर वो जापान गए। जापानियों ने उस तार पर बाइबल का एक वचन लिख दिया। हैरान हो गया, उन्होंने कहा इसके आगे कौन कारीगरी कर सकेगा। मगर उन्होंने कहा कि उल्हासनगर जाओ। अब एक जगह और बाकी उल्हासनगर। फिर उल्हासनगर कहां है? पता लगा कि उल्हासनगर आए। उल्हासनगर में एक सिंधी कारीगर ने उस पर लिख दिया मेड इन USA।
बड़ी कारीगरी से लिखा है। लेकिन पूछा उन्होंने कि हद कर दी, रहते हिंदुस्तान में हो, उल्हासनगर हिंदुस्तान में, मेड इन यूएसए क्यों लिखते हो और मेड इन इंडिया क्यों नहीं? उन्होंने कहा यूएसए का तुम्हारे बाप का, सिंधियों का। अरे यूएसए का मतलब होता है made in Ulhasnagar Sindhi association, USA नहीं उल्हासनगर सिंधी एसोसिएशन। वो तो कहां हिंदुस्तान वगैरह को मानते, वो तो बहुत आगे निकल चुके, हर चीज मेड इन यूएसए बना देते, बनती उल्हासनगर में। सिर्फ सिंधी को हिंदू अगर कहे तो चल सकता है, बाकी तो किसी को हिंदू कहने की कोई जरूरत नहीं। मगर उसी हिंदू शब्द से सारे शब्द बने। फिर जब ग्रीक भारत आए, यूनानी, तो उनकी भाषा में और फर्क हो गया। वो हिंदू को, सिंधु को सिंधस कहते थे या हिंदस। यूनान तक पहुंचते पहुंचते सिकंदर के साथ ये शब्द इंदस हो गया, और इंदस से इंडिया। इंडिया और हिंदू दोनों सिंधु शब्द से ही पैदा हुए, और दोनों विजातियों ने दिए, तुम्हारा दिया हुआ शब्द भी नहीं। प्रतिभा की कहां बात करते हो? कोई प्रतिभाशाली होगा जो हिंदू है कि मुसलमान है कि ईसाई है। प्रतिभाशाली व्यक्ति केवल मनुष्य होता है, और छोटे बच्चे मनुष्य की तरह पैदा होते हैं, और तुम उनकी प्रतिभा हर जगह दिखाई पड़ सकती है। भतीजा, चाचा जी आप मेरे जन्म दिवस पर जो एक नन्हा सा खिलौना लाए थे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चाचा ने कहा बेटे इसमें धन्यवाद की क्या बात है। भतीजे ने कहा वैसे मेरी भी यही राय है, लेकिन मम्मी ने कहा कि फिर भी धन्यवाद तो देना ही चाहिए। प्रतिभा। छोटा बच्चा अपने बाप से पूछ रहा आप कहां पैदा हुए थे पापा? पापा ने कहा बंबई में। और मम्मी? मम्मी पैदा हुई थी मद्रास में। और मैं कहां पैदा हुआ था? बाप ने कहा कलकत्ते में। तो बच्चे ने पूछा पापा एक बात मेरी समझ में नहीं आती कि हम तीनों एक साथ मिल कैसे गए, कहां बंबई, कहां मद्रास, कहां कलकत्ता, क्या गजब हो गए। एक महिला ने सड़क के किनारे किसी बच्चे को सिगरेट पीते देखा तो बोली क्या तुम्हारे पिता को मालूम है कि तुम सिगरेट पीते हो? बच्चे ने बोला नहीं, परंतु क्या आपके पति को मालूम है कि आप बाजार में, सरे बाजार में रुक रुक कर अजनबी लोगों से बातें करती?
बच्चे प्रतिभाशाली हैं, जरा उनको देखो, उनकी बातें समझो, तुम उन्हें बड़े लोगों से ज्यादा बुद्धिमान पाओगे।
बच्चों को अंतर्मुखी कैसे बनाया जाए? पहली तो बात यह है कि बच्चों को कैसा बनाया जाए, इसकी बजाय हमेशा ये सोचना चाहिए खुद को कैसा बनाया जाए। हमेशा हम ये सोचते हैं कि दूसरों को कैसा बनाया जाए, और मैं ये भी आपसे कहूं कि वही व्यक्ति ये पूछता है कि दूसरों को कैसे बनाया जाए जो खुद ठीक से बनने में असमर्थ रहा है। अगर उसके खुद के व्यक्तित्व का ठीक ठीक निर्माण हुआ हो तो जीवन के जिन सूत्रों से उसने खुद को निर्मित किया है, खुद के जीवन में शांति को, स्वयं को पाने की दिशा खोजी है, खुद के जीवन में संगीत पाया है, उन्हीं सूत्रों से, उन्हीं सूत्रों के आधार पर वो दूसरों के निर्माण के लिए भी अनायास अवसर बन जाता है। लेकिन हम पूछते हैं कि बच्चों को कैसे बनाया जाए। इसके पीछे पहले तो बात यह समझ लें कि आपकी बनावट कमजोर होगी, ठीक ना होगी। और यह भी समझ लें कि किसी दूसरे को बनाना डायरेक्टली, सीधे सीधे असंभव है। हम जो भी कर पाते हैं दूसरों के लिए वो बहुत इनडायरेक्ट, बहुत परोक्ष, बहुत पीछे के रास्ते से होता है, सामने के रास्ते से नहीं। कोई मां अपने बच्चों को बनाना चाहे, किसी खास ढंग का अंतर्मुखी बनाना चाहे, सत्यवादी बनाना चाहे, चरित्रवान बनाना चाहे, परमात्मा की दिशा में ले जाना चाहे, तो इस भूल में कभी ना पड़े कि वो सीधे सीधे बच्चे को परमात्मा की दिशा में ले जा सकती। क्योंकि जब भी हम किसी व्यक्ति को किसी दिशा में ले जाने लगते हैं, उसका अहंकार, उस व्यक्ति का अहंकार, चाहे वो छोटा बच्चा ही क्यों ना हो, हमारे विरोध में खड़ा हो जाता है। क्योंकि दुनिया में कोई भी घसीटा जाना पसंद नहीं करता, छोटा बच्चा भी नहीं करता। जब हम उसे ले जाने लगते हैं कहीं और कुछ बनाने लगते हैं, तब उसके भीतर उसकी अहंता, उसका अहंकार, उसका अभिमान हमारे विरोध में खड़ा हो जाता है। वो सख्ती से इस बात का विरोध करने लगता है, क्योंकि ये बात उसे आक्रामक, एग्रेसिव मालूम पड़ती है। इसमें आक्रमण है और इस आक्रमण का वो विरोध करने लगता है। छोटा बच्चा है, जैसे उससे बनता है वो विरोध करता है। जिस जिस बात के लिए इंकार किया जाता है वही वही करने को उत्सुक होता है। जिस जिस बात से निषेध किया जाता है वही वही जाता है। जिन जिन रास्तों पर रुकावट डाली जाती है वही रास्ते उसके लिए आकर्षक हो जाते हैं। फ्रायड एक बड़ा मनोवैज्ञानिक हुआ, अपनी पत्नी और अपने बच्चे के साथ एक दिन बगीचे में घूमने गया। जब सांझ को वापस लौटने लगा, अंधेरा गिर गया, तो देखा दोनों ने कि बच्चा कहीं नदारत है। फ्रायड की पत्नी घबराई, उसने कहा कि बच्चा तो साथ नहीं है, कहां गया? बड़ा बगीचा था, मीलों लंबा, अब रात को उसे कहां खोजेंगे? फ्रायड ने क्या कहा? उसने कहा, तुमने उसे कहीं जाने को वर्जित तो नहीं किया था, कहीं जाने को मना तो नहीं किया था? उसकी स्त्री ने कहा, हाँ मैंने मना किया था, फवारे पर मत जाना। तो उसने कहा, सबसे पहले फवारे पर चल के देख ले, 100 में 99 मौके तो ये है कि वो वहीं मिल जाए, एक ही मौका है कि कहीं और हो।
उसकी पत्नी चुप रही, जाके देखा वो फवारे पर पैर लटकाए हुए बैठा हुआ था। उसकी पत्नी ने पूछा कि ये आपने कैसे जाना? उसने कहा तो सीधा गणित है। मां बाप जिन बातों की तरफ जाने से रोकते हैं वे बातें आकर्षक हो जाती हैं। बच्चा उन बातों को जानने के लिए उत्सुकता से भर जाता है कि जाने। जिन बातों की तरफ मां बाप ले जाना चाहते हैं बच्चे की उत्सुकता समाप्त हो जाती है, उसका अहंकार जग जाता है, वो रुकावट डालता है, वो जाना नहीं चाहता। आप ये बात जान के हैरान होंगी कि इस तथ्य ने आज तक मनुष्य के समाज को जितना नुकसान पहुंचाया है किसी और ने नहीं, क्योंकि मां बाप अच्छी बातों की तरफ ले जाना चाहते हैं, बच्चे का अहंकार अच्छी बातों के विरोध में हो जाता है। मां बाप बुरी बातों से रोकते हैं, बच्चे की जिज्ञासा बुरी बातों की तरफ बढ़ जाती। मां बाप इस भांति अपने ही हाथों अपने बच्चों के शत्रु सिद्ध होते हैं। इसलिए शायद कभी आपको यह ख्याल ना आया हो कि बहुत अच्छे घरों में बहुत अच्छे बच्चे पैदा नहीं होते, कभी नहीं होते। बहुत बड़े बड़े लोगों के बच्चे तो बहुत निकम्मे साबित होते। गांधी जैसे बड़े व्यक्ति का एक लड़का शराब पिया, मांस खाया, धर्म परिवर्तित किया, आश्चर्यजनक है। क्या हुआ ये? गांधी ने बहुत कोशिश की उसको अच्छा बनाने की, वो कोशिश दुश्मन बन गई। तो एक बात तो ये समझ लें कि जिसको भी परिवर्तित करने का ख्याल उठे, पहले तो स्वयं का जीवन उस दिशा में परिवर्तित हो जाना चाहिए। तो आपके जीवन की छाया, आपके जीवन का प्रभाव बहुत अनजान रूप से बच्चे को प्रभावित करता है। आपकी बातें नहीं, आपके उपदेश नहीं, आपके जीवन की छाया बच्चे को परोक्ष रूप से प्रभावित करती है और उसके जीवन में परिवर्तन की बुनियाद बन जाती है। और दूसरी बात, बच्चे को कभी भी दबाव डालकर, आग्रह करके किसी अच्छी दिशा में ले जाने की कोशिश मत करना। वही बात अच्छी दिशा में जाने के लिए सबसे बड़ी दीवार हो जाएगी। और हो भी सकता है जब तक वो छोटा रहे आपकी बात मान ले, क्योंकि कमजोर है और आप ताकतवर हैं, आप डरा सकते हैं, धमका सकते हैं, आप हिंसा कर सकते हैं उसके साथ। और ये मत सोचना कभी कि माँ बाप अपने बच्चों के साथ कैसे हिंसा करेंगे। माँ बाप ने इतनी हिंसा की है बच्चों के साथ जिसका कोई हिसाब नहीं है, दिखाई नहीं पड़ती। जब भी हम किसी को दबाते हैं तब हम हिंसा करते हैं। बच्चे के अहंकार को चोट लगती है, लेकिन वो कमजोर है, सहता है। आज नहीं कल जब वो बड़ा हो जाएगा और ताकत उसके हाथ में आएगी, तब तक आप बूढ़े हो जाएंगे, तब आप कमजोर हो जाएंगे, तब वो बदला लेगा। बूढ़े माँ बाप के साथ बच्चों का जो दुर्व्यवहार है उसका कारण माँ बाप ही है। बचपन में उनने बच्चों के साथ जो किया है, बुढ़ापे में बच्चे उनके साथ करेंगे। इसलिए भूल के भी दबाव मत डालना, भूल के भी जबरदस्ती मत करना, भूल के भी हिंसा मत करना। बहुत प्रेम से, अपने जीवन के परिवर्तन से, बहुत शांति से, बहुत सरलता से बच्चों को सुझाना, आदेश मत देना। ये मत कहना कि ऐसा करो। जब भी कोई ऐसा कहता है ऐसा करो, तभी भीतर ये ध्वनि पैदा होती है सुनने वाले की कि नहीं करेंगे। ये बिल्कुल सहज है। उससे ये मत कहना ऐसा करो, उससे यही कहना कि मैंने ऐसा किया और आनंद पाया। अगर तुम्हें आनंद पाना हो तो इस दिशा में सोचना, उसे समझाना, उसे सुझाव देना, आदेश नहीं, उपदेश नहीं। उपदेश और आदेश बड़े खतरनाक सिद्ध होते हैं। उपदेश और आदेश बड़े अपमानजनक सिद्ध होते हैं। छोटे बच्चे का बहुत आदर करना, क्योंकि जिसका हम आदर करते हैं उसको ही केवल हम अपने हृदय के निकट ला पाते हैं। ये हैरानी की बात मालूम पड़ेगी, हम तो चाहते हैं कि छोटे बच्चे बड़ों का आदर करें, हम उनका कैसे आदर करें? लेकिन अगर हम चाहते हैं कि छोटे बच्चे आदर करें मां बाप का, तो आदर देना पड़ेगा। यह असंभव है कि मां बाप अनादर दें और बच्चों से आदर पालें, ये असंभव है। बच्चों को आदर देना जरूरी है और बहुत आदर देना जरूरी। उगते हुए अंकुर है, उगता हुआ सूरज है। हम तो व्यर्थ हो गए, हम तो चुक गए, अभी उसमें जीवन का विकास होने को है। वो परमात्मा ने एक नए व्यक्तित्व को भेजा है, वो उभर रहा है, उसके प्रति बहुत सम्मान, बहुत आदर जरूरी है। आदरपूर्वक, प्रेमपूर्वक, खुद के व्यक्तित्व के परिवर्तन के द्वारा उस बच्चे के जीवन को भी परिवर्तित किया जा सकता है। अंतर्मुखी बनाने के लिए पूछा है, अंतर्मुखी तभी कोई बन सकता है जब भीतर आनंद की ध्वनि गूंजने लगे। हमारा चित्त वहीं चला जाता है जहां आनंद होता है। अभी मैं यहां बोल रहा हूं, अगर कोई वहां एक वीणा बजाने लगे और गीत गाने लगे, तो फिर आपको अपने मन को वहां ले जाना थोड़ी पड़ेगा, वो चला जाएगा। आप अचानक पाएंगे कि आपका मन मुझे नहीं सुन रहा है, वो वीणा सुनने लगा। मन तो वहां जाता है जहां सुख है, जहां संगीत है, जहां रस है। बच्चे बहिर्मुखी इसलिए हो जाते हैं कि वो मां बाप को देखते हैं दौड़ते हुए बाहर की तरफ। एक मां को वो देखते हैं बहुत अच्छे कपड़ों की तरफ दौड़ते हुए, देखते हैं गहनों की तरफ दौड़ते हुए, देखते हैं बड़े मकान की तरफ दौड़ते हुए, देखते हैं बाहर की तरफ दौड़ते हुए। उन बच्चों का भी जीवन बहिर्मुखी हो जाता। अगर वे देखें एक मां को आंख बंद किए हुए और उसके चेहरे पर आनंद झरते हुए देखें, और वे देखें एक मां को प्रेम से भरे हुए, और वे देखें एक मां को छोटे मकान में भी प्रफुल्लित और आनंदित, और वे कभी कभी देखें कि मां आंख बंद कर लेती है और किसी आनंद के लोक में चली जाती है, वे पूछेंगे कि ये क्या है, कहां चली जाती हो?
वे अगर मां को ध्यान में और प्रार्थना में देखें, वे अगर किसी गहरी तल्लीनता में उसे डूबा हुआ देखें, वे अगर उसे बहुत गहरे प्रेम में देखें, तो वे जानना चाहेंगे कि कहां जाती हो, ये खुशी कहां से आती है, ये आंखों में शांति कहां से आती है, ये प्रफुल्लता चेहरे पर कहां से आती है, ये सौंदर्य, ये जीवन कहां से आ रहा है। वे पूछेंगे, वे जानना चाहेंगे, और वही जानना, वही पूछना, वही जिज्ञासा, फिर उन्हें मार्ग दिया जा सकता है। तो पहली तो जरूरत है कि अंतर्मुखी होना खुद सीखें। अंतर्मुखी होने का अर्थ है घड़ी दो घड़ी को 24 घंटे के जीवन में सब बातें चुप हो जाएं, मौन हो जाएं, भीतर से आनंद को उठने दें, भीतर से शांति को उठने दें, सब तरह से मौन और शांत होकर घड़ी दो घड़ी को बैठ जाएं। जो माँ बाप 24 घंटे में भी घंटे दो घंटे को मौन होकर नहीं बैठते, उनके बच्चों के जीवन में मौन नहीं हो सकता। जो माँ बाप घंटे दो घंटे को घर में प्रार्थना में लीन नहीं हो जाते हैं, ध्यान में नहीं चले जाते हैं, उनके बच्चे कैसे अंतर्मुखी हो सकेंगे? बच्चे देखते हैं माँ बाप को कलह करते हुए, द्वंद्व करते हुए, संघर्ष करते हुए, लड़ते हुए, दुर्वचन बोलते हुए। बच्चे देखते हैं माँ बाप के बीच कोई बहुत गहरा प्रेम का संबंध नहीं देखते, कोई शांति नहीं देखते, कोई आनंद नहीं देखते, उदासी, ऊब, घबराहट, परेशानी देखते हैं। ठीक इसी तरह की जीवन की दिशा उनकी हो जाती है। बच्चों को बदलना हो तो खुद को बदलना जरूरी है। अगर बच्चों से प्रेम हो तो खुद को बदल लेना एकदम जरूरी है। जब तक आपके कोई बच्चा नहीं था तब तक आपकी कोई जिम्मेवारी नहीं थी। बच्चा होने के बाद एक अद्भुत जिम्मेवारी आपके ऊपर आ गई। एक पूरा जीवन बनेगा या बिगड़ेगा, और वह आप पर निर्भर हो गया। अब आप जो भी करेंगी उसका परिणाम उस बच्चे पर होगा। अगर वो बच्चा बिगड़ा, अगर वो गलत दिशाओं में गया, अगर दुख और पीड़ा में गया, तो उसका पाप किसके ऊपर होगा? बच्चे को पैदा करना आसान, लेकिन ठीक अर्थों में मां बनना बहुत कठिन है। बच्चे को पैदा करना तो बहुत आसान है, पशु पक्षी भी करते हैं, मनुष्य भी करते हैं, भीड़ बढ़ती जाती है दुनिया में, लेकिन इस भीड़ से कोई हल नहीं है। मां होना बहुत कठिन है। अगर दुनिया में कुछ स्त्रियां भी मां हो सके तो सारी दुनिया दूसरी हो सकती। मां होने का अर्थ है इस बात का उत्तरदायित्व कि जिस जीवन को मैंने जन्म दिया है, अब उस जीवन को ऊंचे से ऊंचे स्तरों तक, परमात्मा तक पहुंचाने की दिशा पर ले जाना मेरा कर्तव्य है। और इस कर्तव्य की छाया में मुझे खुद को बदलना होगा, क्योंकि जो व्यक्ति भी दूसरे को बदलना चाहता हो उसे अपने को बदले बिना कोई रास्ता।